क्यार हुआ इत्रार हुआ है क्यार से फिर क्यों डरता है दिल क्यार हुआ इत्रार हुआ है क्यार से फिर क्यों डरता है दिल क्यार हुआ इत्रार हुआ है क्यार से फिर क्यों डरता है दिल कहो कि अपनी प्रीत का गीत न बदलेगा कभी तुम भी कहो इस राह का नीत न बदलेगा कभी प्यार जो टूटा साल जो छूटा जान न चम केगा कभी प्यार हुआ इतिरार हुआ है प्यार से तुरे क्यों ठेरता है दिल कहता है दिल रस्ता मुश्किल मालूम नहीं है कहा मंजिल कहता है दिल रस्ता मुश्किल मालूम नहीं है कहा मंजिल क्या भुआ अरा भुआ है क्या ज़िक भुए कि माद आयन क्या भुआ त्थी था भुआ है क्या शुथ प्र ज़ेगा तरखा है आजा सनम अधुर चांदली में हूं तुम मिले तो विराने में भी आजाएगी बहार जुबने लगेगा समा जुबने लगेगा समा कहता है दिल और बचलता है दिल मुरे सा जुन ले चल मुझे तारो के फार जगता नहीं है दिल्याद जगता नहीं है दिल्याद भीगी भीगी रात में दिल का दामन साम ले कोई कोई जिन्दगी खर्दं तेरा ना मिले चांद की बहकी नजर कह रही है प्यार कर जिन्दगी है एक सफर कौन जाने कल किदर आजा सनम अधुर चांदने में हम तुम मिले तो विराने में भी आजाएगी बहाँ छुमने लगेगा आसमा छुमने लगेगा आसमा कहता है दिल और मचलता है दिल मुरे साजन ले चल मुझे तारों के बाद लगता नही है दिल यहाँ लगता नही है दिल यहाँ बहुत ही जादा ब्यूटिफुली गाया है आप दोनों ने Thank you so much means magic था voice में, magic तुम दोनों का जो कनेक्शन है ने सिंगिंग में आप एक दूसरे को जो समझ रहे थे वो बहुत अच्छा लग रहा था I love it Thank you so much तर्शे को में आपको बता दू कि यह एक नॉन कंपेटिटिटिव अक था 10 December 2022 की वो थंदी राद जैसे ही यहाँ एक बंदे ने अपनी सखताई दिखाई और काव्या से राखी बंदवाई पाच करोड छोरिया बावरी हो गई कल ये गली से गुजरे जब एक सुंदर और घमंडी लडकी ने इनको यो उंगली दिखा कर अपने पास बुलाया और कहा हमारी खुबसूर्ती की शान में तो लाइन को ये उसके पास गए और बड़े रोमांटिक अंदाज में बोले Roses are red, while it's a blue जुटिक अ कुए अपढूर्य में ये खुड़े रीटिड रीज लेगानों Raja reject inv हुड लेद है, दिar इसंदे लाइन भुड़े के तिल गवाल चिराक कोड़ वाल वे वे उखे अच्चिटीट अभी भी रीजेक्शिन का चाया हुआ है, ब्रू श्यनाज में आरी हैं और श्यनाज में बहुत खूपसोरत हैं और जब हम किसी खूपसोरत इंसान से मुलते हैं तो खुद भी थोड़ अच्छा बना पड़ता है वेन जокой नहीं स्टालिस्ट महाँ चाहता हूं कि जो अथ सामने जाओ तोफ ए स्थिर्ट बश्ट जुआ के लिए जुबने कें लिए ट्रीजुवन जुटो यह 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 की जुट दूज के लिए झाले हुआ यह लिए पी रहे जुटे प्नी हमुट चया हुआ तेरागी यह सब्सक्राइब आप लोगा देशा है जाता है यहाँ जाती हूँ को आप मुझे थेन में से कितना रेट करो गए पहले तो यह बताओ मैं टेनी करूँ है शीराग गाष तो टीक है साथ में माम लगादिया You rejected me, yaar. I want you to give Shanna's 10 out of 10. Thank you. Thank you. Thank you. Haseena se Yung mula ka ho gai Ikajnawik Haseena se Yung mula ka ho gai फिर क्या हुआ ये लब पुछो कुछ ऐसी बात हो गई एक जनवी हसी ना से यू लाकात हो गई वो अचानक आ गई यू नजर के सामने जैसे निकल आया घटा से चाँ जैसे निकल आया घटा से चाँ चहरे पे सुफी बिखरी हुई थी दिन मेरा दो गई एक जनवी हसी ना से यू लाकात हो गई प्यार तिवाना होता है मसताना होता है हर खुशी से हर गम से बेकाना होता है प्यार तिवाना होता है मसताना होता है हर खुशी से हर गम से बेकाना होता है शमा कहे परवाने से परे चला जा मेरी तरह चल जाएगा यहां नहीं आ शमा कहे परवाने से परे चला जा मेरी तरह चल जाएगा यहां नहीं आ वो नहीं संता उसको जल जाना होता है हर खुशी से हर गम से बेकाना होता है प्यार दिवाना होता है मसताना होता है हर खुशी से हर गम से बेकाना होता है यह बात है चिराग इस सीजन के एक बहुत स्पेशल बात है कि आप जब सारे लोग जब कि सोरदा के गाने गाारे तो आप उस चीज को जुस्चिफाइ करें उनक के एदाकारी को उनके बांडविध को उसको जुस्चिफाइ करें विच इस इंक्रेब। thank you sir Thank youуют बहुत कुः बहुत च्राग विनित आई दिखते हैं आप से मिलने को ओना है मेरा नाम शीतल प्रकाश मुरे मैं ठंगने गाव की हूँ और अजिवाई स्कूल में मैं टीचर हूँ यह स्कूल के शुरुवाद योगेंद्र बांगर सर्जी और दिलिभाई दलाल उनोंने की गाव की बुजूर्ग महिला है जो राशन लाने जाती थी तब ही मतलब लाइन में खड़ी होती थी जो पड़ी लिखी लोग है वो साइन करते थे निकल जाती थी लेकिन इन महिलाओं को अंग उठा देना पड़ता तो मतलब इनके मन में ऐसा लगता था कि हम लोग अनपढ़े तो हमें भी साइन करना आना चाहिए मतलब उनको ऐसा लगता था हमें कुछ तो कमी है हमारी इतनी उम्ब रहो गई लेकिन हमारी जो ख्वाइश थी पढ़ने लिखने की वो तो कभी पूरी नहीं हो सकती दादी की पाट साला शुरू करते इसका नारा लगाया तो इतने दादी और लोग दोड़किया ही कि इसकी शुरूवात ही कम से कम 32-33 आजी से शुरूवात हो गई मैं इसी गाव की हूँ मैं इस गाव में भवू हूँ मतलब ये सब मेरी सासुमा लगती है इनको पड़ाना बहुत मतलब बड़ी बात है मैं इनकी वा जया बोलेशी आजी असा कजा पुस्त देडली आसा सब्से देडली आज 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 तो आज च़ञां आज आजाए हांगे बच्चों को जैसे एक सात पड़ाया जाते है वैसे दद्द एधियों को नहीं पड़ा सकते हम लोग क्युकि किसी को दिखाई कम किसी के हाथ कापते हैं, तो उनका हाथ हाथ में पकड़ कर उनको सिखाना पड़ता है। कांता भई लक्षमान पोरे। हाजार। तुन्स उन्स उडू आज आज आपड़त फिरू। दुरे दुरे राना चल्या सुल्या मंदी सुलू। काई परमिसे लची कुर्पा तर खरोकर आमाला या अजी बाईचा शाले मूलो यह उड़ा मान है। अखे जागा मदी लोग आमाला ओल लगता है। आमी आया पातलावर। आमी कुटे गेलो नाग आग आप आशी दर्शन गेतात। यह गड़ आदी बस आज यह गड़ी कमता। आज हमारे इस भांगने गाव को आज जी की पाठशाला के नाम से जाना जाता है। अमी इंडे ना इंडे आइडेल बक्तो आमाला कुप आवरते। उंस उंस उड़ो आज अबड़क फिरू। दुर दुर राना जया दुया परेती दूू। ना तुग वारंजा अध्या जाकार। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सबसे पहले तो हमारी क्यूटी पाइस के लिए बार जोर्दार तालिया हो जाए। वाके में यार। यूनो ऐसी कहानिया हम देखे और सुनते हैं तो दिल भराता है। माम, मैं स्कूल के बारे में जानना चाहता हूं यह कैसे उपरेट करता है कब से कब तक आप अपढ़ाई करते हैं। प्लीज इसके बारे में थोड़ा विस्तार में बताएं। यह ऐसा स्कूल है। जहां पे साथ साल के आगे की सब दादी नानिया पढ़ने आती है। इस पाठशाला में उनकी एक ख्वाईश थी कि हम लोग बचपन में कभी स्कूल गए नहीं है। तो हमें इस उंब्र में पढ़ने के लिए मिला है। अनुत कहल된 की सब नहीं करमें गएं। यह झरीओर में ड़ा मतले हुएं टें मतलब रोज आते है यह लोG पढ़ना मुझे मिला ह। मैं जबरां रह जवल हूं था और इस अप बर्श आमे में यह लोग पाड़ा कि ए अरुने अंडं धुक हुआ है। नहीं, नहीं, पाठशाला में ते कुछ नहीं होता है अरे वाह, क्या बात है, तो पाठशाला के भाहर? घर में तो मैं उनकी भूह हूँ हूँ नहीं से माम तुम्ही खुब छान दिस्ता है गोडगोड पुरन पुरी साल्खा सब अरे आपके पीछे में एक बहुती क्यूट चीज देखी है और अच्छी बहुत साल हो गये, इसे देखे हुए तो मैम यह आपका स्कूल बाग है यह तो क्यूट है चार जज़ज, विशु सहर, देखे ना यह बाज है तो प्यारा सा स्कूल पाग है आम शालेट गेओ बर्तो आम बिलकूल पर लाण पनि आमी शालेट गेळो ने आमला खूपा उसुती पन वर्लण शालेट जाओ देली ने आमी पाच भावन्ड ओर ले दोगान सिकूदे तुमी नका जाओ आमी तेगी बहाई ने घरीट राहलो आता बांगर सराई आजवेची शाला सुरू केली तेवा अस वाटलना आता तरी शिकावा याव यह मजी तरी सही आली ता आली चाड़ेत गेले नंतर खडू कासा पकड़ाचा पाठी कसी पकड़ाची काई ज कड़त नो तो माव टीकाई करेची हाताला आशी पकड़ाची खड़ूनी शिल्याची लिवन दाखवाची पाठी आशी पकड़ाची पुस्तक असदराची अगाणी शिकावली कविता शिकावली अक्षर शर्वा अमला यत्यात असवाई एते योडी विच्छ वती पर्मेशा रानी तेव कोड़ी पुर ने के लिए क्या बात है माम और अमारे प्यारी क्यूति पाई आप हमारे विनीट से कौनसा गाना सुनहांची है अभ यह न जायो छोड़कर और गुलाबी आखे और गुलाबी आ खेर क्या बात है छलिओ ऑजाए फिर बीनीट के लिए तालियाँ छोड़ कर के दिल अभे भरा नहीं अभी ना जाओ छोड़ कर के दिल अभे भरा नहीं अभी ना जाओ छोड़ कर के दिल अभे भरा नहीं अभी अभी तो आई हो अभी अभी तो अभी अभी तो आई हो बहार बन के चाई हो हवा जरा महक तो ले ये दिल जरा बहक तो ले ये शाम ढ़ल तो ले जरा ये शाम ढ़ल तो ले जरा ये दिल समल तो ले जरा मैं थोड़ी देर जी तो लूँ नशे के घूट पी तो लूँ नशे के घूट पी तो लूँ अभी तो कुछ कहा नहीं अभी तो कुछ सुना नहीं ये ही कहोगे तुम सदा के दिल अभी भरा नहीं दिल अभी भरा नहीं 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 अभी ना जाओ छोड़े कर के दिल भी भारा नहीं गुलाबी आखें जो तेरी देखें शराबी ये दिल हो गया समहलो मुझे को ओ मेरे यारों समला मुशिकिल हो गया गुलाबी आखें जो तेरी देखें शराबी ये दिल हो गया समहलो मुझे को ओ मेरे यारों समला मुशिकिल हो गया तिल में मेरी खाब तेरी तस्वीरे जैसे हो दीवार पे तेरी कसम खाबों में भी बचता फिरा नाजनीनों से मैं कौबा मगर मिल गई तुझे से नजर मिल गया गर देजिगर क्या कहो एं दिल रुबा जरा सा हस के जो देखा तुने मैं तेरा बेस मिल हो गया गुलाबी आखे जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया समहलो मुझे को ओ मेरे यारों समलना मुशिकिल हो गया गुलाबी आखे जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया Thank you. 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 Veneet Singh, तुमने आज फिर एक बार सावित कर दिया के singing का कोई अगर धुरंदर है इंडिना इडल में तो वो Veneet Singh है. क्या बाद है? Thank you, sir. Fantastic. I really loved your performance. Thank you, sir. Thank you. Thank you, Veneet. Thank you, Veneet. Now, the idol is the golden girl whose papa is a happy, slow, and happy and happy. And perhaps, the other parents cannot become a common rough and tough idol. But they have trained their daughter that she becomes an Indian idol. Indian idol. The girl who wants to bring her father's feet and she's the only joy of the world. Devoshmita Roy. Hi, Devoshmita. आज आपको आशिरवाद देने के लिए बहुत खास शक्स आये हैं बहुत खास महमाना हैं आए देखते हैं जिन्दगी में अगर होसला और जजबा हो तो हर मुश्किल को पार किया जा सकता है और ऐसी है श्रीमती सविता सिर्फ 26 साल की उमर में ही उनके पती का देहान दो गया जैसे जैसे मेरे काम बढ़ते गया वैसे वैसे मेरे को खुसी मिलते की वैसे मेरे घर बर भी बनाया बच्चों को भी पढ़ाया लिखाया तो उसके बाद कार लिये तो अब सभी हमारा परिवार बहुत खूस रहता है अगर लेडिज अगर चपवी साल में मान लेजिए पती छोड़कर चले जाये तो बहुत दुख्की बात है मैंने सब कुछ ये किया अबने बच्चों के लिए किया उस समय मेरे पास कुछ भी नहीं था यहां तक कि कपड़े नहीं थे पेढने के लिए ना कोई साथ दिया मेरा ना ही मैके वाले साथ दिया दूंड रहा है पंठी को दाना बच्चों के लिए मैं खानी बनाना बस आता था मैर क्यों कि मैं जाता पड़ी लिकी नहीं थे उसे मैं उसके वाद मैं टिफीन बनाना चालू करी जिस्ते की मा मेरे पास थोड़ा थोड़ा पैसा आना चालू हो गया मन ने हर चलू, खुद से वो लव का दिवा कि है जैसे में पाद पैसा आया तो मैंने अपने बच्चों को भी बड़े school में पढ़ाया उसके बाद मैंने बेटे को इंजिनिर कॉलज भी कराया है मन में हल चल, खुद से उसके बाद मैंने अपना घर बनाया, पैसा जोड़ती दिल जो मेरा हल, तो क्या घर बनाने के बाद, आज भागवान की क्रपा है कि मेरे पास सबकुछ उपर वाले ने साथ दिया है मेरा मन में हल चल, खुद से मुलापात बादी हल दिल बहुत लोग बहुत बड़े-बड़े काम करते हैं, लेकिन जितना काम एक मा करती है अपने बच्चों के लिए उससे बड़ा कोई नहीं करते है, बहुत स्ट्रॉंग हो, यह जो आप अपना स्ट्रॉंग बता रहे हो, मैं कहती हूँ बहुत अच्छा हुआ आपके साथ के होता हमें, कि जिंदगी कैसे जी हमें लगता है हमें ही क्यों दुख है, हमें ही क्यों दुख है, आपने हिम्मत नहीं हारी, सो, कॉंग्रेचुलेश्ट्यूलेश्ट्यूश् आपके पापा भी बहुत महनत करते हैं, मैं चाहती हूँ कि एक दिन आप भी अपने पापा के लिए बहुत बड़ा सा घर बनाएंगा। ये लड़का हैला कैसा है दिवाना कितना मुश्किल है तोबा इसको समझाना कि धीरे धीरे दिल विकरार होता है होते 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 प्यार होता है ये लड़को हुए अल्ला कैसा है दिवाना कितना मुश्किल है तोबा किसको समझाना कि धीरे धीरे दिल विकरार होता है होते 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 प्यार होता है ये लड़को हुए अल्ला कैसा है दिवाना हमने तो इतना देखा हमने तो इतना सिखा दिल का सोदा होता है सोदा जिंदेगी का हमने तो इतना देखा हमने तो इतना सिखा दिल का सोदा होता है सोदा जिंदेगी का मिलते हैं जैसे कोई होता है दिवाना कितना मुश्किल है तो वा इसको सब जाना के दिर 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 पेकरार होता है होते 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 प्यार होता है ओ ये लड़को हो ये लड़को है कैसा है दिवाना वो मेरी सोनरी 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 दिदूंगी जाने जितामत हो नारी मैंने तुझे जरा देर में जाने हो अत्या सूरे खामत हो नारी मैरे तुझे जरा देर में जाने जाने हो मैं सूरे खामत हो नारी मेरी सोनरी सोनरी सोना वो मेरी भाहो से खलते तु अगर मेरे रस्ते से हते जाएगा वो लेहरा के वो बल खाके मेरा साया तेरे तन से लिपन जाएगा तु में चुड़ा लाखदावा छोड़ते है तुब अरे मार के मैंने साथ रहोंगे रहोंगे जब मेरे तुझे जरा देर में जाना मैरे तुझे जरा देर में जाना हुआ का सूरे खफामत होना मैरे तुझे जरा देर में जाना हुआ का सूरे खफामत होना जब वो गाती है तो गाने के हर एक्सप्रेशन को, हर अंदाज को ना सिर्फ कहती है, वो लोगों के दिलों तक पहुचाती है You're an amazing Pafa Hi Devo Hello Ma अब ब से अप जब गा रहे थे मुझे लगता है की, मेरे चहरे पे आपकी वाज बोड़ सूट करेगी आप बात मतलब क्या इंविटेशन करी let me मतलब मेरा मन कर रहा है एक्सप्रेशन्स दूँ साथ में जब अब गा रहा हूं अदी खुदी बोल यह एक्सप्रेशन अच्छे लगेंगे आपके चेहरे पर आपको एक्सप्रेस करना तो मतलब क्या इंविटेशन कि अदेशन करवाने पड़ेंगे उदर जाओ जी मिम साथी आई ये शेनास क्या पात है आड़ी आजाया या पापा को भी बुला लोगा पापा को भी बुला लूगा एच पापा भी आजाओ यह जो कि अ ना कुछ पूचा, ना कुछ मादा, तुने दे से दिया जो दिया, ना कुछ बोला, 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 तुने दे से दिया, जो दिया, तुही दू, तुही चाए, तुही दू, तुही चाए, तुही दू, तुही चाए, अपना पढ़ाये, और कुछ ना जानू, बसे इतना ही जानू कुछ में रभ दिखता है, तीर नाय में क्या दरू सजदे सर जुबता है, यारा में क्या दरू तुछ में रब दिदा, याराम में क्यां करूँ वाँ, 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 क्या बात है वाँ या शेहनास, क्या लग रही थी देव श्मिता की आवाज शेहनास की बार शेहनास की जोरदार तालिया हो जाए अगली जो फर्माईश है, वो हमारे दो कंटेसंस के लिए है, जो मुझे लगता है के साथ कॉन्ट्राक्ट साइन कर चुके है, कि अगर गाएंगे, तो एक दूसरी के साथ ही गाएंगे वरना नहीं गाएंगे प्लीज वल्कम, रिशी अन्विदिप्ता और लगता है तो देखते हैं आपके लिए ये ये श्पेशल फर्माईश के लेकर कॉन आए मेरा नाम अनील यार्दी है, मैं पुना से आया हूँ मेरा एज 72 है मेरा नाम असा ओरिकल करनी है मेरा भी एज 72 रणिंग है मेरा भी एज 72 रणिग है वहाँ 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 लोगों के लिए काम कर रहे हैं तो वहाँ ये भी आये थे, मैं भी गई थी एक दूसरे को सभी को इंट्रोड़े करके दिया था और उन्होंने बताय था कि आपको किसी से फ्रेंशिप बनानी है जो आपको लगता होगा उनके आप नाम दीजे तो उनके आप नाम दीए थे तो उसके मुताबिग उन्होंने ने नेक्स डे हमको मुझे उनसे मिलवाया हमारी बाच्चित वहाँ से चाल हो गई चार लड़कियों ने परको पसंद किया था तो यहाँ आड सकता था चारों का मैंने इंटर्यों लिया उसी में से यह वेरों को पसंद लागे इनको देखके भीजा इसा लगा त्यारे की वार नहीं होता है प्यार दुबारा भी हो सकता है कम से कब आठ मेना एक दूसरे के साथ बाते करते थे डेटिंग करते थे कई गुमने जाते थे कई पिक्तिक जाते थे फिर हमने डिसर्ड किया कि हम लोग एक दूसरे को साथ रह सकते कि नहीं रह सकते हैं हम लोग ने एक दूसरे के साथ रहना चालो किया था अभी तक हम लोग ने शादी नहीं किया, शादी करो ऐसा कुछ अपलस्टन नहीं था, पहले से हम लोग ने डिसाड किया था, कि हम लोग शादी नहीं करेंगे, आठ फेबरोय को हमको आठ साल पूरे हो जाए गा पिछले के जो एक्सपरेंस हमा रहे थे, वह हिसाब से आज ल यह बहुत इंपर्टन है क्या बात है सर जब आपने मैम को पहली बार देखा तो आपके दिल में क्या हुआ, बताइए प्लीज पहली बात तो बहुत गवराता था पहली बात अच्छा वह भी साब अगर देखे तो मेरे को कोई चोकरी पटनी वदी नहीं थी कोई बाई इंजिरिंग का अदमी हूँ मेरे कोई चोकरी और लौ भी कुछ पता देता थोड़े इंट्रोवर्ट किसम के है अगर क्या हो गया इनों ले इनको जब देखा ना तो दिल में ऐसा कुछ दख दख हो गई अर इनका जो उसकान और इनका जो करले केस करली केस? यस इनके करली पावर्ट दाओवा है वहाँ प्या बात है आप दोनों लिव इन रिलेशन्शिप में हमारे एचर जो है वो शादी शुदा है हर हफते उनकी हम दुख भरी दास्तान सुनते है तो क्या ये डाइनमिक्स लिव इन रिलेशन्शिप में भी सेम है? क्या आप दोनों के घर में भी मैम का दबडब है? देखे, मेर को गर में रहने का है मैं अपनी बीवी का दास हूँ चरन दास बोलते है मुझे और जहां तक चरन दास मुझे अपनी बीवी की सेवा करनी है क्यूंके बहुत जने बहुत थपड़ पड़ते हैं बीवी ओं से घर में उन में से कुछ मैं हूँ और हम बहुत प्यार से अपने थपड़ खा लेते हैं मेरे थपड़ पर आपको जो मजा आ रहा है वह लगता आपने बहुत खाएं सर एधर इशलिमेने बहुत खाएं सर अटो जहरा कॉन करता अँप दॉनमें से जादा मेगा हम यह कूँ तो फिर आप उन teen ंपर क्यूं लेकिन जीटे नहीं न कॉशा हकरते होंगे लेकिन जीत ना मुमकिन कि यह प्यारे से गाने सुना दीजे, all the best. कि यह राते, यह मौसम, नदीखा के नारा, यह चंचल हवाँ. कि यह क्या बत है आज की चांदनी में, कि हम हो गए प्यार की रागनी में. यह बाहों में बाहे, यह पहकी निगाहे, लो आने लगा जंदगी का मदा. यह राते, यह मौसम, नदीखा के नारा, यह चंचल हवाँ. कहा दो दिनों ने के मिलकर कभी हम नहोंगे जुदा. यह राते, यह मौसम, नदीखा के नारा, यह चंचल हवाँ. अरचाने कैसे कब कहां इकरार हो गया, हम सोचते ही रहे गए और प्यार हो गया. ओ, जाने कैसे कब कहां इकरार हो गया, हम सोचते ही रहे गए और प्यार हो गया. हम चुप रहे, कुछ ना कहां, कहने को क्या बाकी रहा. हम चुप रहे, कुछ ना कहां, कहने को क्या बाकी रहा. बस आखों में इसहार हो गया, हम सोचते ही रहे गए और प्यार हो गया. जाने कैसे कब तहां इकरार हो गया, हम सोचते ही रहे गए और प्यार हो गया. हम सोचते ही रहे, हम थो बाकी रहे, बाकी रहे लिए, अजिए आपको बता दू कि ये जो परफॉर्मस थी ये एक नॉन कमपेटिटिव परफॉर्मस थी हम है क्योंकि जिंदगी में खाब है हमारे जजज एचार और विशु सर का खाब था कि इस्टेज पर जो भी हो पाडू हो इस्टेज पर जो भी आए पाडू आए और उनका एक खाब आज फिर पूरा होगा क्योंकि आज आ रही है सोनी लिव के नए शो पाडू से टीम पाडू याने के सयामी खेर पैल गुलाथी और अबिनाश थपलिया के साथ वाल भीयाल के साथ वाल था प्र एस्टेज ए पर आए तेवरी अश्वीन एयर तेवारे पापा, पापा लग यू यू यह तो जगत पापा बन चुके है आप सब का इंडिन आइडल में स्वागत है, तांकी सो मुझ पर कमिंग यह और मेरा पहला बहुत ही एहम सवाल आप से यह है कि आपके शो का नाम भाडू है तो इसमें क्या भटता है? यह पर लवस्टोरी भटती है क्योंकि हमारे जो राइटर है स्वामया जोशी उन्होंने जब वो माम के बास लेकर आय थे स्क्रिप्त उन्होंने यह बोला था कि कोई भी लवस्टोरी ना नॉमल नहीं चाहिए सब कुछ फाडू होना चाहिए तो I think that's why it's called फाडू हमारा शो फाडू है पर यहां के कंटेस्टेंस तो बिलकुली फाडू है तो I have always used the singers from Indian Idol it is very nice कि हम young talent को encourage करें and the whole world sees you, आपको सिफ अच्छा काम करना है और लोग आपको आएंगे दूनने के लिए Thank you so much once again and wish you all the very best आपके इस नहे शो प्हाडू के लिए Please take your seats, enjoy our show और अलसी नमबर वन, इनकी क्रूर माने सोफे पर आलस को enjoy करते हुए अपनी बेटी से कहा बाहर जा कर देख, थंड है क्या, बेटी बोली, खिड़की से देखो ना, सबने स्वेटर पहना है, मतलब थंड है मा बोली, light off कर दे, रॉष्णी चुब रही है, ये बोली, आख बंद कर लो, लाइट नहीं चुब इग दे, मा बोली, आलसी लड़की, कम से कम दर्वाजा तो बंद कर दे, ये बोली, दो काम मैंने अल्रडी कर दिये है, ये वाला आप कर दो चुड़, वालसी गर्ल, और तभी, भगवान भी जिनसे कहते हैं, सुनाक्षी कुछ कर, सुनाक्षी कर सुनाक्षी, आज अज आपने क्या तेयारी की है, आदी भाहिया, आज इतने स्पेशल गेस्ट्स हैं हमारे बीच, जो खासकर हमारे आया है, और ये इतने अनर्जितिक है, तो मुझे उनकी अनर्जी मैच कर थी, तो मैंने सोचा, मैं कैसे नहीं भापाउंगी, तो मैंने ए और अपने आप पे पूरा भरोसा किया कि ये परफॉमेंस को यादगार बनाऊंगी, बिल्कुल सही किया, अपने आप पे फुल भरोसा रखो और शुरू हो जाए, लग जागने के फिरे हसी रात हो नहो, शान भेस जनमे, मुला का आत हो नहो, लग जागने के फिरे है पासा आईए के हम नहीं आएंटी बार बार पासा आईए के हम नहीं आएंटी बार बार माहे गले में डाल के हम रोले सार साथ आखों से ये प्यार के बरसात हो नहो शायब फिर से जन मुलाकात हो नहो लग जागरी के व करो अथिया जाए ना तिरे बिना जिया जाए ना तिरे बिना जिया जाए ना तिरे बिना जिया जाए ना में तिरे में तिरे बिन साज ना सांस में सांस आए ना तेरे बिना तुझे आजाए ना जब भी ख्यालों में तु आए मेरे बदन से खुशब आए जब भी ख्यालों में तु आए मेरे बदन से खुशब आए मेरे बदन में रहा ना जाए ना तेरे बिना जिया जाए ना तेरे बिना जिया जाए ना बिल तेरे तेरे बिल साज़ ना सास में सांस आए ना तेरे बिना जिया जाए ना तेरे बिल तेरे बिल तेरे जाए ना यह गाना पंचंदा का वो गाना है जो मुझे लग रहा है कि सद्यों तक कोईसे रेप्लिकेट ही गर बाएगा और सुनाक्षी तुमने इस गाने को पंचंदा के उस की जो एक इजट है गरिमा है उसको तुमने बिलकुल छोटा नहीं होने दिया तुमने बहुत अच्छा गाया यह अन्तरा तुमने इतना अच्छा गाया इतना अच्छा गाया ओ मैगाद और वो अन्तरा फिर से एक बार अडलिब में सुना दू मुझे यह जभी ख्यालों में तू आए मेरे बदन से खुशब आए जब ही ख्यालों में तू आए मेरे बदन से खुशब आए मेह के बदन में रहा ना जाए रहा जाए ना तेरे बिना जिया जाए ना तेरे बिना जिया जाए ना बिन तेरे तेरे बिन साजना सास में सास आए ना तेरे बिना जिया जाए ना बाह, बाह, बाह बाह बहुत सारे लता-जी को बहुत सारे लोगने बहुत सारे ट canopy疵्की है और अभी आप ने बाह, याइ लगई Thank you sir, Thank you sir तो हम एक शब में खड़े हो के कहेंगे on the count of three, three, two, one, it was वालू परपोर्मेंस! या बात है! वाँ! प्लीज वेल्कम नफदीप वडाली! नफदीप, आपसे मिलने जो खास गेस्ट आए हैं, आईए बेखते हैं! 85 साल की उमर के नाना जी यानी श्री आर के चौधरी, जिन्होंने इस उमर में कुछ ऐसा सोचा जो आम आदमी की सोच से परे हैं! उमर के इस पड़ाव में वो एक सफल अंत्रप्रणॉर बने! अपने और अपने परिवार में आई हर एक हेल्थ प्रॉब्लम को उन्होंने खुद ही अपनी आयुरूवेट की नौलेच से सौल किया! जब एक बार उनकी बेटी ने उन्हें अपने hair fall problem के बारे में बताया तो उन्होंने अपनी 25 साल की आयूरवेट की research से एक hair oil बनाया जो इतना कारगर साबित हुआ कि उनकी बेटी के ना सिर्फ बाल जणना बंद हो गए बलकि मजबूत भी हो गए और उन्होंने अपने इस product को आस पडोस के लोगों को भी free में दिया पर धीरे धीरे प्रसिद्धी बढ़ती गए जिसमें उनका पूरा सहयोग दिया नानी जी यानि कि उनकी धर्मपत्नी शकुंदला जी था एक छोटे से घर के किचिन से शुरू हुआ ये काम आज एक तीन मंजला बिल्डिंग का रूप ले चुका है और सिर्फ तीन-चार सालों में ही आज उनका ये business करवों का हो चुका है वो कहते हैं सपनों की कोई उम्र नहीं होती ये साबित किया है पिच्चासी साल के नाना जी और लगबग असी साल की नानी जी ने उम्र के सपड़ाव में एक सफल अंत्रप्रणूर बनके लगश्कार सर क्या शो चुना है आपने आने के लिए क्या बात है सर तीन सीजन से हम ये खोज रहे हैं कोई कान कैसे कैसे अर चाग साक्षात आपने दर्शन दे ये सरुए प्लें आसमय अरफी ताइञ लैने के पाल तो अगा के ही छोड़ना ये ताइञ लायने है क्या कुछ इनके बालों का आप कुछ कर सक्योंका झाल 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 आए मेरी सहरा जबी तुझे मालूम नहीं तुझे अभी तक है हसी और मैं जवाँ तुझे खुरुपान मेरी चान मेरी जवाँ ए मेरी सहरा जबी तुझे मालूम नहीं तुझे अभी तक है हसी और मैं जवाँ तुझे खुरुपान मेरी चान मेरी जवाँ ए मेरी तुझे मालूम जवाँ ये शोखिया ये बाग पर जो तुझ में है कहें नहे ये शोखिया ये बाग पर जो तुझ में है कहें नहे दिलों को जीतने कफ़ जो तुझ में है कहें नहे मैं तेरी मैं तेरी आखों में पागया दो जहां मैं तेरी मैं तेरी आखों में पागया दो जहां है मेरी जहरा जबी तुझे मालूम नहीं तु अभी तक है तुझ में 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 वो मेरे लिए एक शौकर था, तुमने जो अपने होम ग्राउंड पर जिस तरह से तुम तान लेते हो, आलाप लेते हो, वहाँ पर बात ही खत्म हो जाती है, कि भई नवट अच्छी तरह ने लेकिन तुमने इस जोन को भी बहुत अच्छी तरह निभाया, यह अपने आप में गाने में.